सबी पत्रकार बंदूओं को नमस्कार आज इंडिया गडबंधन की संयुक्त प्रेस वारता में दिल्ली के मुख्यमंत्री मानिय अर्विन केजरिवाल जी समाजवादी पार्टी के रास्ति अध्यक्ष मानिय अख्लेश यादो जी अपनी बात रखेंगे दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरिवाल जी इंडिया गडबंधन के लिए उत्तर प्रदेश में जनता से अपील करने के लिए आया है वोट मांगने के लिए आया है मैं उनसे अन्रोद करूँगा बिनमरता पुर्वक कि वह अपनी बात रहते हैं आज यहां आयोए सभी पत्रकार बंधुओं को और जितने दर्शक यह देख रहे हैं उन सब को मेरा नमस्कार मेरा प्रणाम आज लखनव में मैं उत्तर प्रदेश के सभी मतदताओं से इंडिया गठवंदन को भारी भरकम वोट देने के लिए भारी मात्रा में वोट देने के लिए अपील करने के लिए आया हूँ मैं चार बातें रखना चाहता हूँ पहले चारों बिंदू बता देता हूँ फिर उसको डीटेल में एक्स्प्लेइन करूंगा पहला ये कि ये चुनाव भारतिय जन्ता पार्टी मोदी जी अपने लिए वोट नहीं अमित शाय जी को प्रधान मंस्री बनाने के लिए वोट नहीं दूसरी बात योगी अदितिनाथ जी को अगर ये लोग चीत गए तो योगी अदितिनाथ जी को दो से तीन महीने के अंदर उत्तरपरदेश के C.M. से हटा दिया जायेगा नमबर तीन इन लोगों की पूरी तैयारी है अगर ये लोग जीत गए तो समविधान को बदलके SCST और OBC का Reservation खतम कर दिया जाएगा और नमबर 4 जो आंकड़े अब देश भर से आ रहे हैं वो ये दिखा रहे हैं कि 4 जून को इंडिया गठवंधन की सरकार बनने जा रही है और NDA को और BJP को बहुत कम सीटे मिलने जा रही है मैं अपने सबसे पहले पॉइंट पर आता हूँ जब 2014 में प्रधानमंत्री बने थे नरिंद्र मोदी जी तो उन्होंने खुद एक रूल बनाया था कि भारते जंता पार्टी के अंदर और उनकी सरकारों में 75 वर्ष से उपर कोई भी रखती होगा तो उसको संगठन में और सरकार में किसी भी पद पे नहीं रखा जाएगा उसको रिटायर कर दिया जाएगा और उसका सबसे पहले उस रूल के तहट आडवानी जी को और मुरली मनोहर जोशी जी को रिटायर किया गया था और उसके बाद तमाम यश्वन सिना जी सुमित्रा महाजन जी कई लोगों को यहाँ टिकेट नी मिली कई लोग जो पद पे बैठे हुए थे उनको पद से इस्तीफा दिलवा के उनको हटाया गया इसे कई सारे लोग हैं तो अब अगले साल 17 सितंबर को प्रधान मंत्री मोधी जी 75 साल के होंगे और मोधी जी ने तै कर लिया है कि अमिद शाह जी को वो अपना वारिस बनाएंगे और अमिद शाह जी अगले साल 17 से तंबर को देश के प्रधान मंत्री बनाने का उन्होंने तैक किया है मोदी जी ने इसके उपर मोदी जी पिछले एक दो साल से लगे भी हुए है क्योंकि भारते जंता पार्टी के अंदर अमिद शाह जी के सामने जो जो बाधाएं पैदा कर सकता था नेता एके करके उन सब नेताओं को साइड कर दिया गया उनका पत्ता साफ कर दिया गया शिवराज सिंग चोहान को हटा दिया गया वसंदरा राजे को हटा दिया गया डॉक्टर रमंद सिंग को हटा दिया गया देवेंदर फड़नवीज को खतम कर दिया गया खट्टर साव को खतम कर दिया गया एक एक करके सब को खतम कर दिया गया अब योगी अधितिनाथ जी को इन्हों ने हटाने का पूरा मन बना लिया है और अगर इनकी सरकार बनी तो दो महिने के अंदर योगी जी को भी उत्रप्रदेश के सीम से हटा दिया जाएगा मैंने दिल्ली में तीन-चार दिन पहले ये प्रेस कांफरेंस की थी और ये दोनों मुद्दे उठाये थे जैसे मैंने मुद्दे उठाये थे तो अमित शाजी ने और उनके कई नेताओं ने अपनी भावना प्रकट की कि नई नी मोदी जी को 75 साल में स्तिफा नहीं देना चाहिए मोधी जी को 75 साल पूरा कारेकाल पूरा करेंगे उन सबकी भावना हों कि मैं कदर करता हूं क्योंकि अपने नेता के लिए जब भी ऐसी बत होती है तो सब लोग सामने आखे बात करते है लेकिन बड़ी बात जी है कि मोधी जी ने ऐसा नहीं कहा कि मैं 75 साल कर पर इस показывा तो नहीं के भी उन्गा, उनका अपना बनायाओर रूल है और मुझे पूरी उमीद है कि मोधी जी का अपना बनायाओर रूल है और मोधी जी अपने रूल को follow करेंगे, नहीं तो लोग कहेंग कि मोधी जी ने ये रूल अडवानी जी को हटाने के लिए बनाया था जब अपनी वारी आई तो नहीं तो मोधी जी इस रूल का फालो करेंगे ये पूरा यकीन है देश के लोगों को कि उन्होंने खुद रूल बनाया तो खुद फालो करेंगे दूसरी बड़ी बात जो हुई कि जब मैंने कहा कि योगी अदित्यनाथ जी को दो महीने में हटा दिया जाएगा इस पे अभी तक भाजबा के किसी नेता की टिप ने नहीं आई गया चार दिन हो गए इसका मतलब ये तो कंफर्म करता है कि उन्होंने पूरी प्लानिंग कर लिया और उनके पक्ष में कोई बोलने के लिए तयार नहीं है योगी अदित्यनाथ जी के तो उनका हटना अब लगबग तै है कि योगी अदित्यनाथ जी को उत्तर परदेश के सीम सबसे हटाये जाए कि दूसरी चीज मैं उत्तर परदेश के सभी मतदाताओं को कहना चाहता हूं की पिछले चार पांच महीने से इन्होंने शोर मचा रखा चार सो पार चार सो पार चार सो क्यों कहते हैं नहीं मोदी जी कुछ बड़ा काम करना चाते हैं तो लोगों ने खो करना चाते हैं हम जानते हैं कि इनका जो पूरा एको सिस्टम है आरे से बीजेपी शुरू से यह लोग रिजर्वेशन के खिलाफ रहे हैं इनकी पूरी की पूरी मानसिक्ता रिजर्वेशन के खिलाफ रहे हैं तो मैं सभी लोगों को यह आगाह करना चाहता हूं कि यह बड देश भर से अब जो ट्रेंड आ रहे हैं वो ट्रेंड ये दिखाते हैं कि भारते जन्ता पार्टी को धाइसों से भी नीचे मेरे हिसाब से 220 के आसपास पूरे देश के अंदर एक नेगिटिविटी इन लोगों ने फिलाई है उसको हम लोग ठीक करेंगे मैं अंत में उतरपरदेश के सभी लोगों को अपील करना चाहता हूं कि इंडिया गठवंदन के यहां पे सपा और कॉंग्रेस का गठवंदन इंडिया गठवंदन का जो ज अब मैं निवेदन करूंगा समाजवादी पार्टी के रास्त्रिय द्यक्ष मानी अखलेस यादोजी से की वक्ते बाद आधिया अर्विन केजिवाल जी का मैं धन्यवाद देता हूं उन्होंने बहुत महतूर बाते आपके सामने रखी हैं जो देश का माहुल है और चार चरणों में भारती जंता पार्टी चारो खाने चित हो चुकी है और उनके आस्वों की नदी उफान में है भारती जन्ता पार्टी जो 400 पार का नारा दे रहे थे अब समझ में आया है चार चरणों के बाद वो बात तो ठीक है कि आरफ च्छर पे सबसे पहले हमला करेंगे लेकिन 400 पार नारा इसलिए दे रहे हैं कि 543 में 400 के बाद वो सीटें देख रहे हैं तो वो केवल 143 बन रही है तो वो स्वेंस विकार कर रहे हैं कि 143 से ज़्याद है वो सीटें जीदने वाले नहीं हैं क्योंकि 400 पार सीटें 143 ही बनती है और एक सो चालिस क्रूर की जंता इस बार इन्हें एक सो चालिस सीटों के लिए भी तरसा देगी ये यूपी दिल्ली और पंजाब ये 99 सीट के खिल में उदल जाएंगे यहां कुछ इन्हें हासिर होने वाला नहीं है रोटी कपड़ा और मकान की तो लड़ाई हम लोग लड़ेंगे लेकि रोटी कपड़ा और मकान से पहले हमें समिधान बचाना है सम Pittman बचेगा तो लोकतंत्र बचेगा और बाबा Aypanta मिडकर जी का दिया हुआ समिदान ये हमें अदिकार हमें न्याय दिलाता हैं भारती जंता पार्टी की इस साजिष को आम लोग समझ गए हैं और इस बार सबसे बड़ी हार भारती जंता पार्डी की होने वाली है अभी तक तो हम यह कहते देगे भ्हमाड का सबसे बड़ा जूट बोल लेंगे अब लग यह राय हारने के बाद यह भ्हमाड का जूट का विद्याले खोलेंगे यूनिवेस्टी खोलेंगे और वाइस चांसलर और दीन पहले से कि रिटायर हो करके वहां अपने आप निक्त हो जाएंगे इसलिए देश को बचाने के लिए आदनी आदमिन के जिवाज जी आये हैं हम लों का सहयों को मदद करने के राए मैं इनका धन्यवाद देता हूं और आप पार्टी इंडिया गड़ बंदन समाजवादी पार्टी हम सब मिलकर के भाजिन दापार्टी को हटाने जा रहे हैं है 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 उनकी कौन सी बास सच निकले कि अभी आरे अभी आप से का कि 75 साल वाला जो वह है रूल नियम उसको तो फॉलो किया जाएगा इसी से पता लग जाएगा अगर आप इनका इतिहास उठा के देखें पिछले 55 साल का जनसंग का आरे सेस्ट का थूआउट ये लोग रिजर्वेशन के खिलाप रहे हैं तो अब 400 सीटे लाके ये समविधान बदल के उस रिजर् आरे उससे ज्यादा जूरी और चीजें भी हैं कागज हमने काली हैं आज आपके साथ में भाजबाई किसी के सगे नहीं है ये है कि भाजबाई किसी के सगे नहीं है और बाजबाई जूटे मुगत में लगाने वाला गैंग है आपके साथ भूम रहा हूं के लिए क्या कहीं है हाँ मैं बोल रहा हूं बोल रहा हूं बोल रहा हूं एक सेकंड बोल रहा हूं पीडित है मणीपूर के अंदर एक कारगिल योद्धा की पत्नी को निवस्त करके घुमाया गया सैक्रों महिलाओं के साथ दरिंदगी हुई भारत के प्रधानमंत्री खामोस रहते हैं हजारों महिलाओं के साथ प्रध्जल रवन्ना ने बलातकार किया धरिंदगी की मा की उमर की महिलाओं के साथ प्रधानमंत्री कहते हैं ये भारत को मजबूती देगा इसी को वोट देना ये भारत का भविस्व है पे जलर वनना उसको भगा दिया जाता है बीजेपी के द्वारा पहलवान बेटियां जब जंतर मंतर पे लड़ रही थी नयाय मांगने के लिए तो यही स्वाती मालीवाल जो महिला आयोक की अध्यक्स थी रात में उनके समर्थन में गई थी पुलिस के लोगों ने घसीट के मारा था हमने देखा यहीं उत्तर प्रदेश के अंदर कुलदीब सेंगर के मामले में हाथरस के मामले में देश के प्रधान मंतरी खामोस रहते हैं एक शब्द नहीं बोलते आमादनी पार्टी हमारा परिवार है पार्टी ने अपना रुक साफ कर दिया है और मैं चाहता हूँ जितने विसे मैंने आपके सामने रखे हैं देश के प्रधान मंतरी और भारती जनता पार्टी को जवाब देना चाहिए स्वाती मालीवाल के मामली में जवाब देना जब वो पहलवान बेटियों के लिए जंतर मंतर पर नया मांगने गई थी स्वाती मालीवाल जी उस समय घसीट-घसीट के मरवाया पुलिस वालों से तो इसलिए इसको इस पर राजनीति खेल ना खेले मैं सिर्फ इतना करा जाओ धन्यवाद